Welcome and good morning all. Idioms और फ्रेजेज लेक्चर में आज हम पांच इडियम्स और फ्रेजेज को कंप्लीट करने वाले हैं, छब्बीस से लेकर के तीस तक। छब्बीस नंबर है फ्लाई इन the ointment. इसको पढ़ते हैं ऑइंट और फिर मेंट। ऑइंटमेंट की हिंदी होती है मलहम चाहे मरहम, कुछ भी बोलिए तो मलहम। फ्लाई इन the ointment मतलब मरहम में फ्लाई, मक्खी। मक्खी आप जानते हैं, मक्खी कीटाणुओं को कैरी करती है अपने साथ, कितने कीटाणु होते हैं। तो अगर मक्खी ऑइंटमेंट में आ जाए तो ऑइंटमेंट कंटेमिनेट हो सकता है, प्रदूषित हो सकता है, अपना काम कम करेगा या उल्टा काम करेगा। इसका मतलब जो पर्पस है ऑइंटमेंट का वह पर्पस सर्व नहीं होगा, वो उद्देश्य पूरा नहीं होगा। तो क्या कहेंगे, दूध में मक्खी कह सकते हैं हिंदी, चाहे दूसरों की खुशी को बिगाड़ना कह सकते हैं। तो फ्लाई इन the ointment को एक इडियम बना दिया गया और इसको कहते हैं दूध में मक्खी या दूसरों की खुशी को बिगाड़ना। कोई भी आप यूज करेंगे, एग्जाम में अधिक आता है दूसरों की खुशी को बिगाड़ना। सेंटेंस देखिए, बैन ऑन क्रैकर्स। क्रैकर्स का मतलब क्या होता है? पटाखे। पटाखों पर बैन, बैन मतलब प्रतिबंध, पटाखों पर प्रतिबंध। ड्यूरिंग दिवाली, दिवाली में, is not like a fly in the ointment, मतलब फ्लाई इन the ointment की हिंदी डालिए, दूसरों की खुशी को बिगाड़ने के समान नहीं है। मतलब पटाखों पर प्रतिबंध दूसरों की खुशी को बिगाड़ने के समान नहीं है। ये हो गया, यूज कर दिया हमने फ्लाई इन the ointment को। आप जानते हैं ना, क्रैकर्स जब हम दीपावली में छोड़ते हैं तो पर्यावरण को कितनी क्षति पहुंचती है, इसलिए गवर्नमेंट, कोई कोई स्टेट की गवर्नमेंट बैन कर देती है, तो उस बैन के सपोर्ट में सेंटेंस हो सकता है। आगे आपका विचार है, सपोर्ट करिए इस बैन को चाहे मत करिए, वो अलग बात है। सेंटेंस में यूज इसको हम कैसे कर सकते हैं, एग्जाम्पल दिया आपको। Now French leave. French leave का मतलब होता है बिना आज्ञा की छुट्टी। फ्रेंच बना है फ्रांस, फ्रांस जो शब्द है उससे फ्रेंच बना है, आप जानते हैं। फ्रांस के लोगों को फ्रेंच, the French English में लिखते हैं। तो हो सकता है कि फ्रांस में लीव कर लेने की ऐसी प्रथा हो, आज चाहे प्रथा थी जैसे छुट्टी के लिए किसी ने बिना पूछे ही छुट्टी ले लिया या बिना आज्ञा दिए ही छुट्टी ले लिया, तो उसको बोलते हैं बिना आज्ञा की छुट्टी, और इंग्लिश में फ्रेंच लीव बोलेंगे। राम वाज फाइंड, राम को दंडित किया गया, फॉर टेकिंग फ्रेंच लीव, बिना आज्ञा की छुट्टी लेने के लिए। Now next one is friend at court. Friend का मतलब जानते हैं, एट कोर्ट का मतलब आप क्या समझेंगे? कोर्ट मतलब न्यायालय होता है और कोर्ट मतलब खेलने का जगह, प्रांगण भी होता है, जैसे basketball court, volleyball court, right. तो हम यहाँ पे क्या कहेंगे, जगह कह सकते हैं, जहां पर आवश्यकता है वैसा वाला जगह। तो फ्रेंड एट कोर्ट मतलब जरूरत पर फ्रेंड, फ्रेंड नहीं जरूरत पर फ्रेंड, तो इसको क्या कहेंगे, समय पर सहायता करने वाला। At time of urgency, urgency पढ़ते हैं इसको और इसकी हिंदी होती है आवश्यकता। आवश्यकता के समय में, एट टाइम्स ऑफ अर्जेंसी, आवश्यकता के समय में I found Mohan, मैंने मोहन को पाया, अ फ्रेंड एट कोर्ट, समय पर सहायता करने वाला, जो यहाँ पे लिखा है वही हिंदी ला दिया। मैंने आवश्यकता के समय मोहन को समय पर सहायता करने वाला पाया। मोहन फ्रेंड नहीं था लेकिन आवश्यकता थी तो उसने हेल्प कर दिया, तो क्या कहेंगे कि Mohan was friend at court during the urgency. अच्छा है, इस तरह का सेंटेंस जो हमने लिखा है। तो पहला हो गया फ्लाई इन the ointment, दूध में मक्खी या दूसरों की खुशी को बिगाड़ना। दूसरा फ्रेंच लीव, तीसरा फ्रेंड एट कोर्ट। लास्ट तक पांचों याद हो जाएगा। गाला डे, इसको जी ए एल को गाला पढ़ते हैं और इसका हिंदी है उत्सव अच्छा है आनंद, इसकी हिंदी यही है। तो उत्सव का दिन चाहे आनंद का दिन, गाला डे से तो यही आ रहा है हिंदी ना। और यह पहला हमारा इडियम है जिसका हिंदी जो है शब्द का वही यहाँ पर भी है। गाला डे मतलब आनंद का दिन। अब आनंद का दिन कौन कौन सा होता है? हमारा जो इंडिपेंडेंस डे होता है फिफ्टीन अगस्त, तो fifteen August is a gala day for our nation, हमारे राष्ट्र के लिए खुशी का दिन होता है पंद्रह अगस्त। तो ये गाला डे का कर दिया हमने यूज। जैसा है गाला का मतलब उत्सव आनंद, वैसा ही इसका यूज कर लेंगे हम, ठीक है। गिफ्ट ऑफ the गैब, अब यहाँ जो शब्द है गैब, गैब की हिंदी होती है गपशप, और गपशप क्या होती है? अनावश्यक बातें, खाली बोलना। हाँ, आप वैसा पालन करते हैं या करेंगे इसकी गारंटी नहीं होती जो गपशप करते हैं। हाँ, तो गिफ्ट ऑफ the गपशप मतलब गपशप का तोहफा, गपशप का तोहफा मतलब जो बहुत अधिक बोलता है तो बोलते हैं उसको कि गपशप का तोहफा मिला हुआ है इसे। क्या हिंदी में भाषण क्षमता, भाषण क्षमता जिसमें होती है उसे कहते हैं गिफ्ट ऑफ the gab. भाषण क्षमता का मतलब एक तो अच्छे भाषण देने की क्षमता भी कह सकते हैं, पॉजिटिव भी यूज कर सकते हैं इसको, और दूसरा कि कुछ नेता भाषण देते हैं काम करते नहीं हैं, तो निगेटिव भी इसको समझ सकते हैं। तो भाषण क्षमता, भाषण देने की क्षमता। मियर, एम ई आर ई को पढ़ते हैं मियर, हिंदी होती है इसकी केवल। Mere gift of the gab is not enough, केवल भाषण देने की क्षमता पर्याप्त नहीं है, केवल भाषण देने की क्षमता पर्याप्त नहीं है। यह हो गया गिफ्ट ऑफ the gab, भाषण क्षमता या भाषण देने की क्षमता। तो अभी आज फ्लाई इन the ointment, दूध में मक्खी, दूसरों की खुशी को बिगाड़ना, French leave, friend at court, gala day आनंद का दिन, गिफ्ट ऑफ the gab भाषण क्षमता, गैब ये तो आपको याद हो गया होगा, फ्रेंच लीव भी याद हो गया होगा, फ्रेंड एट कोर्ट मतलब आवश्यकता जगह पे फ्रेंड, तो ये भी याद हो गया होगा। इसकी भी कहानी थोड़ी सी कोशिश की बनाने की हमने। और गिफ्ट ऑफ the gab मतलब गपशप, तो यहाँ पे भाषण क्षमता। आशा है पांचों आपको याद।